Hello students, good morning. हम चैप्टर 15 कंप्लीट कर चुके थे, ठीक है, और आज हम देखेंगे चैप्टर 16। लेकिन उससे पहले जो चैप्टर 15 में कुछ एक्सरसाइजेस हैं उसे हम पूरा करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए, A pick out the things collected by Tom in the lesson, write them down and complete the puzzle. क्या करना है देखिए, pick out the things, pick out छाटिए, the things चीज़ों को या वस्तुओं को, कलेक्टेड, कलेक्टेड इकट्ठा करना, by Tom in the lesson, इस लेसन में टॉम जिन चीज़ों को इकट्ठा किया था उनको आप छाटिए। Write them down and complete the puzzle, और उनके नाम यहाँ पजल में नीचे पजल दिया हुआ है उसमें लिखिए, ठीक है। तो हमको पता है कि उसे क्या-क्या चीज़ मिला था। तो चलिए इसको हिंट में दिया हुआ है, यहाँ हिंट पढ़ते हैं और पजल को भरते हैं। One, young one of frog, seven letters, seven letters मतलब सात अक्षरों का है, ठीक है। यंग वन ऑफ फ्रॉग, एक मेढक का बच्चा, ठीक है, मेढक का बच्चा। तो उसको क्या पढ़े थे हम? टैडपोल, टैडपोल। तो यहाँ देखिए वन नंबर में आप भरेंगे टी, यहाँ दिया हुआ है, और आगे बढ़ेंगे T A D P O L E, ठीक है, ऐसे ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद देखिए two number, you can see through it, you can see आप देख सकते हैं, थ्रू it इससे या इसके द्वारा, जिसे हम देख सकते हैं आर पार। ऐसा चीज कुछ पढ़े थे, ग्लास, फाइव लेटर्स में ग्लास पढ़े थे ना, हाँ, तो ग्लास उसको मिला था। अब ग्लास को हमको सेकंड नंबर में भर, भरना है। अब सेकंड कहाँ है देखिए, ये देखिए जी यहाँ भरा हुआ है, क्या लिखेंगे, एल ए डबल एस, ठीक है, G L A double S, यहाँ एक डिब्बा छूट रहा है, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। फिर थ्री नंबर, थ्री नंबर में क्या है, a musical instrument, a musical instrument एक संगीत यंत्र, ठीक है। तो कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट पढ़े थे, हार्प, हार्प पढ़े थे ना, हार्प का एक टुकड़ा, सितार जिसको बोलते हैं। तो थ्री नंबर में भरना है, एच ए आर दिया हुआ है, फिर क्या हो जाएगा, P, H A R P, harp, ठीक है, ये हो गया कंप्लीट। फिर देखिए four number, It was a dead, it was a dead, यह एक मरा हुआ था। क्या था? मरा हुआ चूहा। उसको एक मरा हुआ चूहा मिला था। चूहा को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? रेट। थ्री लेटर्स में रेट, आर ए टी। अब देखिए फोर नंबर कहाँ है? ये रहा फोर। अब उसमें हम कैसे भरना है? आर ए टी, ठीक है, आर ए टी, रेड। हो गया, कंप्लीट हो गया। उसके बाद देखिए five, not the orange but the, not the orange, संतरा नहीं लेकिन क्या चीज? उसका छिलका, पील, बट the पील, संतरा नहीं लेकिन संतरा का छिलका। उसको क्या मिला था? संतरा नहीं मिला था, संतरा का छिलका। फोर लेटर्स में P double E L. Five number, five number कहाँ है? यहाँ देखिए पी दिया हुआ है, डबल ई एल, पील हो जाएगा। फिर सिक्स नंबर देखिए विंडो, विंडो, विंडो क्या मिला था उसको? विंडो का फ्रेम, विंडो फ्रेम, ठीक है, फाइव लेटर्स में फ्रेम। और देखिए सिक्स नंबर कहाँ है? यहाँ देखिए इधर F R A M E, window frame हो गया कंप्लीट। उसके बाद देखिए सेवन, आप भरते चलेंगे। Seven number, it was a tin, it was a tin, एक टीन का सोल्डर, डिब्बा, सेवन लेटर में, ठीक है। तो देखिए सेवन नंबर देखिए यहाँ है सेवन, तो यहाँ क्या लिखेंगे? S O L D I E R, इस तरह से भर लेंगे। फिर eight number, some dogs have it, कुछ कुत्तों के पास यह होता है। क्या होता है? पट्टा, कॉलर। कुछ कुत्तों के पास क्या होता है? कॉलर। एट नंबर यहाँ देखिए C O double L A R, C O double L A R, collar, ठीक है। फिर nine, he got twelve of it, he got twelve of it, उसको यह बारह मिला था। बारह क्या चीज मिला था उसको? मार्बल, ठीक है, कंचे। तो देखिए यहाँ है एम नाइन नंबर में, M A R B L E S, marbles, उसको बारह कंचे मिले थे, ठीक है। अब हमारा पजल भी कंप्लीट हुआ। आया समझ में? उसके बाद देखिए बी, बी नंबर क्या दिया हुआ है? Match the words in column A with their opposites in column B. यहाँ अपोजिट है, अपोजिट मतलब उल्टा, ठीक है। और ऐसे शब्द को आपको मैच करना है, मिलान करना है। जैसे ए कॉलम में दिया है लाइक, लाइक मीन्स पसंद करना, हैप्पीनेस, हैप्पीनेस मीन्स प्रसन्नता या खुशी, रिमेम्बर याद रखना, नोटिस ध्यान देना, केयरफुल सावधान, नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट छोड़ देना या नज़रअंदाज करना, फॉरगेट भूल जाना, डिसलाइक पसंद नहीं करना, ठीक है, नापसंद करना, केयरलेस असावधान, सोरो, सोरो दुख, ठीक है। अब इसको हम मैच करेंगे। लाइक पसंद करना, डिसलाइक नापसंद करना, हैप्पीनेस खुशी या प्रसन्नता, सोरो दुख, रिमेम्बर याद करना, फॉरगेट भूलना, नोटिस ध्यान देना, नेग्लेक्ट ध्यान न देना, केयरफुल सावधान, केयरलेस असावधान, ठीक है। हो गया हमारा कंप्लीट। अब यहाँ ग्रामर है तो इसको हम अभी नहीं पढ़ेंगे। उसके बाद अब हम देखेंगे चैप्टर 16। देखिए chapter 16 half way down poem है, छोटा सा पोयम है, अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे, ठीक है। Chapter 16 half way down. What is your favourite place in your house? What is your favourite place in your house? Half way down the stairs is a stair where I sit. There isn't any other stair quite like it. I am not at the bottom. I am not at the top. So this is the stair where I always stop. Halfway the stairs isn't up, isn't down. It isn't in the nursery. It isn't in the town. And all sorts of funny thoughts run around, sorry, run round my head. It isn't really anywhere. Instead, अब देखिए हम मीनिंग समझते हैं। क्या है? Half way down. Half way means आधा रास्ता, आधे रास्ते। डाउन मीन्स नीचे, आधे रास्ते में, ठीक है, आधे रास्ते में। What is your favourite place in your house? What is your favourite, favourite means पसंदीदा, प्लेस स्थान, इन योर हाउस आपके घर में, आपके घर में सबसे पसंदीदा स्थान आपका कहाँ है या कौन सा है, ठीक है। Half way down the stairs, half way आधे रास्ते में, डाउन नीचे, द स्टेयर्स, स्टेयर्स मीन्स सीढ़ियों। Is a stair, stair सीढ़ी, इज है, अ स्टेयर एक सीढ़ी, वेयर जहाँ, आई सिट, सिट मीन्स बैठना, I means मैं, पॉइंट ना, मैं किसको कहा जा रहा है? कवि। Half way down the stairs, सीढ़ियों के उतरने पर आधे रास्ते में, इज अ स्टेयर एक सीढ़ी है, वेयर I sit जहाँ मैं बैठती हूँ। सीढ़ियों के उतरने पर आधे रास्ते में एक सीढ़ी है जहाँ मैं बैठती हूँ। There isn't any other stair quite like it. There वहाँ, इजंट मतलब नहीं है, एनी कोई, अदर स्टेयर्स अन्य सीढ़ी, क्वाइट बिल्कुल, लाइक जैसा, it means इसके, यहाँ इसके जैसा और कोई भी दूसरा सीढ़ी नहीं है। There isn't any other stair quite like it, यहाँ इसके जैसा कोई दूसरा सीढ़ी नहीं है, ठीक है। सीढ़ियों के उतरने पर आधे रास्ते में एक सीढ़ी है जहाँ पर मैं बैठती हूँ और यहाँ इसके अलावा और दूसरा कोई भी सीढ़ी नहीं है, ठीक है, इसके जैसा कोई भी दूसरा सीढ़ी नहीं है। I am not at the bottom, I am not at the bottom, bottom means नीचे, एम मीन्स हूँ, नॉट मीन्स नहीं, एट मीन्स पर। I am not at the bottom, मैं नीचे नहीं हूँ। I am not at the top, top means ऊपर, और ना ही मैं ऊपर हूँ, मैं नीचे नहीं हूँ और ना ही मैं ऊपर हूँ। So this is the stair, so इसलिए, दिस इज यह है मतलब जहाँ सीढ़ी है, वेयर जहाँ, I always मैं हमेशा, स्टॉप, स्टॉप मीन्स रुकना, जहाँ मैं हमेशा रुकती हूँ। न तो ये नीचे है और न ही ये ऊपर है।
ठीक है, यह एक ऐसा सीढ़ी है जहाँ मैं हमेशा रुकती हूँ। ना तो ये ऊपर है और न ही नीचे है। आप लोग देख रहे हैं जहाँ ये बैठी है वो भी एकदम बीच में है, ना ही नीचे और ना तो ऊपर। Half way up the stairs isn't up isn't down. Half way up the stairs, सीढ़ियों के आधे रास्ते में, इजंट अप ना तो ऊपर, इजंट डाउन और ना ही नीचे। सीढ़ियों के आधे रास्ते पर ना ही ऊपर और ना ही नीचे। It isn't in the nursery. It यह इजंट नहीं है, in the nursery. Nursery means बच्चों के खेलने का स्थान। न तो ये बच्चों के खेलने का स्थान में है। It isn't in the town. Town में शहर और ना ही ये शहर में है। ठीक है, ना ही यह शहर में है और ना ही बच्चों के खेलने के स्थान पर है। And all sorts of funny thoughts, और ऑल सॉर्ट्स सभी प्रकार, ऑफ फनी थॉट्स मजाकिया विचार। फनी थॉट्स मीन्स मजाकिया विचार, और सभी प्रकार के मजाकिया विचार। रन दौड़ते हैं, राउंड घूमना, my head मेरे सिर पर या मेरे दिमाग में, और सभी प्रकार के मजाकिया विचार मेरे दिमाग में घूमते रहते हैं। It isn't really यह सच में नहीं है, एनीवेयर कहीं भी, इंस्टेड, इंस्टेड मीन्स इसके स्थान पर, मतलब इसके जैसा और दूसरा स्थान कहीं पर नहीं है। जहाँ मैं बैठती हूँ उस स्थान के जैसे और दूसरा स्थान कहीं पर भी नहीं है। ठीक है, आया समझ में? एक बार और देखिए, अच्छे से समझ में आ जाएगा। Chapter sixteen, half way down, आधे रास्ते पर। Half way down the stairs is a stair where I sit. सीढ़ियों के आधे रास्ते पर is a stair एक सीढ़ी है, वेयर I sit जहाँ मैं बैठती हूँ। There isn't any other stair quite like it. यहाँ इसके जैसा और कोई भी दूसरा सीढ़ी नहीं है। I am not at the bottom, I am not at the top. मैं ऊपर नहीं हूँ और न ही मैं नीचे हूँ। सो इसलिए this is the stair, इसलिए यह एक ऐसा सीढ़ी है, वेयर जहाँ, I always stop जहाँ मैं हमेशा रुकती हूँ।
Half way up the stairs, सीढ़ियों के आधे रास्ते पर। इजंट अप, न तो ऊपर, इजंट डाउन और न ही नीचे। It isn't in the nursery, बच्चों के, यह बच्चों के खेलने के स्थान पर नहीं है। It isn't in the town और न ही ये शहर में है। And all sorts of funny thoughts, सभी प्रकार के मजाकिया विचार, रन राउंड my head, मेरे सिर में घूमते रहते हैं। It isn't really anywhere instead, सचमुच इसके जैसा और या फिर इस, इन इस, इसके बजाय और दूसरा स्थान कहीं पर नहीं है। ठीक है, वास्तव में इस स्थान के जैसा और दूसरा स्थान कहीं पर नहीं है। आया समझ में? Half way down chapter complete हो गया। देखिए अच्छे से समझेंगे, समझ में आ जाएगा। और देखिए यहाँ वर्ड मीनिंग दिया हुआ है, वर्ड मीनिंग पढ़ेंगे अच्छे से। उसके बाद reading comprehension, answer the following questions, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है, होमवर्क में क्वेश्चन वन और टू लिखना है अपना रफ कॉपी में और एक पेज राइटिंग। ठीक है, ओके।